हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ में बिना बेसन का बना हुआ बहुत ही जालीदार स्पंजी खमन ढोकला लेके आई हूँ, जिसको मैंने बनाया है बिना सोडा, बिना बेसन, बिना सिट्रिक एसिड के। फिर भी ये इतना स्पंजी जालीदार बनता है कि आप खाएँगे तो बस खाते रह जाएँगे, क्योंकि आज का जो ढोकला है इसको मैंने बनाया है दाल और चावल के साथ में। हेल्दी है, टेस्टी है, बनाने में आसान है, बिना किसी फेलियर के आप आराम से बना लेंगे। चलिए देखते हैं आज का ढोकला हम कैसे बनाते हैं। बिना बेसन दाल चावल का ढोकला बनाने के लिए यहाँ मैंने लिया है एक कटोरी चावल। नॉर्मल चावल जो हम हर दिन खाते हैं वही लेना है। साथ में मैंने यहाँ पे लिया है आधा कटोरी चने की दाल। जितना हम चावल लेंगे उसका आधा हम लेंगे चने की दाल। अब इसको निकाल लेंगे हम बाउल में। चावल डाल देंगे, साथ में डाल देंगे दाल और इनको हम दो तीन पानी से अच्छे से रगड़ते हुए धो लेंगे ताकि दाल चावल में जितनी गंदगी हो, स्टार्च हो, वो निकल जाए। एक पानी डालने के बाद में इसको रब कर लेते हैं। तो ये देखिए एक पानी कितना गंदा हो गया है। आप चाहें दो पानी से और साफ़ कर लीजिए ताकि दाल चावल बिल्कुल साफ़ हो जाए। और यहाँ पे दाल चावल को मैंने तीन पानी से धो लिया है। अब इसमें डाल देंगे हम फिर से साफ़ पानी और इसको हम भिगोएंगे आठ से नौ घंटे के लिए। आप चाहें बेस्ट रहेगा कि पूरी रात के लिए छोड़ दीजिए, आपको वेट नहीं करना पड़ेगा। दाल चावल पूरा टाइम लेके अच्छे से फूल जाएंगे। तो बस इसको कवर कर देंगे और ओवरनाइट छोड़ देंगे। और यहाँ पे ओवरनाइट छोड़ने के बाद में देखिए दाल चावल कितने अच्छे से फूल गया है, अपने साइज़ में डबल हो गया है, एकदम परफेक्ट। अब इसको पीसना बहुत ही आसान हो जाएगा, आराम से इसका पेस्ट बन जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। इसको पीसने के लिए हमने यहाँ पे लिया है मिक्सी का जार और इसमें डाल देंगे हम दाल चावल को। बहुत ही आसान रेसिपी है, बिना किसी फेलियर का बना लेंगे इसको। और यहाँ मैंने दाल चावल को मिक्सी जार में डाल दिया है। और ये देखिए जो पानी है ना बाउल में, ये है फर्मेंटेड पानी जिसमें हम दाल चावल को भिगोया था। तो इसको हम फेंकेंगे नहीं, जब आप दाल चावल को पीसेंगे आपको ज़रूरत पड़ेगी तो आप यही पानी यूज़ करिएगा, एक्स्ट्रा पानी नहीं यूज़ करना है। और दाल चावल के साथ में मैं इसमें डाल दूँगी चार बड़े चम्मच दही। दही से ढोकला बहुत बहुत टेस्टी, बहुत नरम मुलायम बनेगा। अब इसको हम कवर करके पीसेंगे और जितनी ज़रूरत पड़ेगी तो हम वही फर्मेंटेड पानी यूज़ करेंगे, अलग से पानी नहीं यूज़ करेंगे। और ये देखिए मैंने यहाँ पे दाल चावल को बिल्कुल बारीक होने तक पीस लिया है, ये देखिए एकदम परफेक्ट। और इसको पीसने के लिए मैंने पूरा आधा ग्लास पानी जो था फर्मेंटेड वाला वही यूज़ किया है, अलग से हम पानी नहीं यूज़ करेंगे। अब इसको निकाल लेंगे हम बाउल में। जब भी आप दाल चावल का पेस्ट बनाएं एक बात का ध्यान रखें कि आप दाल चावल को अच्छे से भिगोइए टाइम देके, ताकि वो अंदर तक फूल जाए। उससे दाल चावल का पेस्ट बहुत अच्छा बनता है। जार में जितना लगा था मैंने इसमें डाल दिया आधा ग्लास पानी। टोटल मैंने यहाँ पे इसमें एक गिलास पानी फर्मेंटेड वाला यूज़ कर लिया है। ये देखिए अच्छे से मिला देंगे।
और यहाँ पे जो हमारा ढोकले का बैटर एकदम परफेक्ट है, ना पतला है ना गाढ़ा है। जैसे बेसन का ढोकला होता है ना, बिल्कुल वैसा बैटर बना हुआ है। लेकिन अभी इसको हम रख देंगे फर्मेंट होने के लिए तीन से चार घंटे के लिए। ये वाले ढोकले में टाइम लगता है, लेकिन ढोकला बेसन से बहुत अच्छा बनता है। तो बस कवर कर देते हैं और किसी गर्म जगह पे तीन से चार घंटे के लिए रख देंगे। तीन से चार घंटे हो चुके हैं, चेक कर लेते हैं। अगर आपके पास टाइम नहीं है तो आप दो घंटे के लिए रख दीजिए। लेकिन ये देखिए फर्मेंट होने के बाद कितना फ्लफ़ी हो गया है, हल्का गाढ़ा भी हो गया है। अच्छे से मिला देंगे। अगर आपको लगता है बैटर बहुत थिक हो गया है तो आप वो जो फर्मेंटेड पानी बचा हुआ है वही यूज़ करिएगा, फेंकिएगा मत। तो यहाँ पे देखिए जो बैटर की थिकनेस है एकदम परफेक्ट है। अगर आपने बैटर बहुत गाढ़ा रखा तो भी नहीं फूलेगा, अगर आपने बैटर बहुत पतला कर दिया तो भी नहीं फूलेगा। तो बैटर की थिकनेस आप ध्यान से रखिएगा। ये देखिए बैटर बनके तैयार हो गया है। अब इसको हम साइड में कर देते हैं और जिसमें हम स्टीम करेंगे उसको पहले तैयार कर लेते हैं। तो मैंने यहाँ पे लिया स्टील का डब्बा, आप कोई बर्तन ले लीजिए, तेल डाल के अच्छे से फैला देंगे ताकि ढोकले को निकालना आसान हो जाए। अब इसको साइड में कर लेते हैं और ये जो बैटर है इसमें डाल देंगे हम स्वाद अनुसार नमक आधी चम्मच, साथ में जाएगा दो चुटकी हल्दी पाउडर कलर के लिए, आधी चम्मच चीनी, एक चुटकी हींग डाल देंगे, साथ में डाल देंगे एक चम्मच तेल। इससे बहुत अच्छा मॉइस्चर आएगा ढोकले में हमारे, ड्राई नहीं होगा ढोकला। सबको अच्छे से मिला देते हैं ताकि जो फ्लेवर है चीनी, हल्दी, नमक, हींग सारा बैटर में अच्छे से मिक्स हो जाए। हल्दी आप बहुत कम डालिएगा, नहीं तो ढोकला बहुत पीला पीला हो जाता है। एक मिनट के लिए मैंने बैटर को अच्छे से मिला दिया है ताकि जो फ्लेवर है अच्छे से मिक्स हो जाए। बाद में हम बहुत नहीं फेंटेंगे, इसलिए पहले फेंट लेते हैं। अब ढोकले में जाली लाने के लिए, ढोकले को स्पंजी बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है एक पाउच इनो, जो कि आपको आराम से मार्केट में मिल जाएगा। इसके ऊपर डाल देंगे हम एक चम्मच नींबू का रस ताकि जो इनो है जल्दी से एक्टिवेट हो जाए और फटाफट इसको हम मिला लेंगे। अब इस टाइम पे हम फटाफट इसको मिलाएंगे केवल आधे मिनट के लिए ताकि जो बैटर है जल्दी से फूल जाए। इसीलिए मैंने पहले से ही केक टिन को तैयार करके रखा था और साथ ही साथ गैस के ऊपर मैंने कढ़ाई जिसमें हम स्टीम करेंगे उसमें पानी डाल के इसको उबालने रख दिया है ताकि हमको अलग से वेट ना करना पड़े। तो ये देखिए मैंने यहाँ पे इसको आधे मिनट के लिए फेंट लिया है। बैटर बिल्कुल फ्लफ़ी हो गया है। जितना देर आप बाहर रखेंगे आपका ढोकला उतना ही कम फूलेगा। तो यहाँ पे देखिए बैटर को मैंने अच्छे से फेंट लिया है। जल्दी जल्दी करेंगे, एक से दो मिनट के अंदर इसको हम ट्रांसफ़र करके स्टीम करने के लिए छोड़ देंगे ताकि इसी के अंदर फूले, ये बाहर ना फूले। तो ये देखिए इसमें डाल देंगे हम, फटाफट जल्दी करेंगे। कई बार क्या होता है हम धीमा धीमा हाथ चलाते हैं और हमारा जो बैटर होता है वो ख़राब हो जाता है, फूलता ही नहीं है, या फूलता है तो आधा फूलता आधा नहीं फूलता है। तो यहाँ पे देखिए पानी भी अच्छे से खौल रहा है। बीचों बीच में रख देंगे हम अपने केक टिन को, मतलब ढोकले के टिन को।
और कवर कर देंगे और मीडियम फ्लेम पे इसको हम पकाएँगे 20 से 25 मिनट के लिए। एक बार भी खोल के मत देखिएगा, खोल के देखने से क्या होता है, ढोकला जो है फूलेगा तुरंत बैठ जाएगा। तो बिना खोले 20 से 25 मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे हम पकाएँगे ताकि ढोकला आराम से फूल जाए। छोड़ देते हैं पकने के लिए। और यहाँ पे ढोकले को पकते हुए 25 मिनट हो गए हैं। मैंने एक बार भी खोल के नहीं देखा, चेक कर लेते हैं। और ये देखिए हमारा ढोकला कितने अच्छे से फूला है, कितना स्पंजी बना है और कितना अच्छा कलर भी आया है। देखिए अब चेक कर लेते हैं। और चेक करने के बाद में देखिए ढोकला पक के तैयार हो गया है, बिल्कुल भी कच्चा नहीं है। तो गैस को बंद कर देते हैं और इसको निकाल लेंगे हम प्लेटफॉर्म के ऊपर। और ये लीजिए बिना बेसन का बना हुआ ये हमारा बहुत बहुत स्पंजी खमन ढोकला ठंडा होने के लिए तैयार है। अभी ये बहुत गर्म है तो हम इसको छोड़ देंगे हल्का ठंडा होने के लिए। उसके बाद इसको निकालेंगे बर्तन में से, गरम गरम में नहीं निकालेंगे। जब तक ठंडा हो रहा है इसकी चाशनी बना लेते हैं तड़के वाली। तो मैंने यहाँ पे लिया है पैन, इसमें डाल देंगे हम एक चम्मच तेल। तेल को गर्म होने देंगे। तेल गर्म होते ही हम इसमें डाल देंगे एक चम्मच काली वाली सरसों, अच्छे से क्रैकल होने देंगे। मेरे पास यहाँ पे करी पत्ता नहीं है, आपके पास है ज़रूर डालिएगा। साथ में डाल देंगे तीन से चार हरी मिर्च जिसको मैंने बीच से कट कर लिया है। एक चुटकी हींग डाल देंगे फ्लेवर के लिए। अच्छे से तड़के को फ्राई होने देंगे। और यहाँ पे तड़का अच्छे से फ्राई हो गया है। अब इसमें डाल देंगे हम चाशनी के लिए एक गिलास पानी। इतना पानी बिल्कुल परफेक्ट रहेगा ताकि ढोकला अंदर तक स्पंजी हो जाए। साथ में डाल देंगे मिठास के लिए दो बड़े चम्मच चीनी का। इतना चीनी बिल्कुल परफेक्ट रहेगी। और हल्की सी खटास के लिए मैंने यहाँ पे लिया है एक चम्मच नींबू का रस, ये डाल देंगे। और इसको हम दो तीन मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे अच्छे से पकने देंगे ताकि जो फ्लेवर है तड़के में अच्छे से आ जाए। तो ये लीजिए हमारा गर्मा गर्म चाशनी वाला तड़का बनके तैयार हो गया है। बहुत बहुत टेस्टी, बहुत अच्छी महक भी आ रही है। और इतनी जो चाशनी है एकदम परफेक्ट ढोकले के लिए। गैस को बंद कर देंगे। तो ये जो तड़का है बहुत ही गर्म है तो इसको हम हल्का ठंडा कर लेंगे। चाशनी हल्की ठंडी रहेगी, ढोकला हल्का ठंडा रहेगा तभी यूज़ करेंगे। और यहाँ पे ढोकला हल्का ठंडा हल्का गर्म है, अब निकालेंगे। कई बार लोग क्या करते हैं, जल्दबाजी कर लेते हैं और फटाफट निकालते हैं, उससे ढोकला अच्छे से निकलता नहीं, टूट जाता है साइड से या बीच से। और ये देखिए मैं आपको निकाल के दिखाती हूँ, एकदम परफेक्ट शेप निकली हमारे ढोकले की, कहीं से टूटा नहीं, चिपका नहीं है। और ये लीजिए तैयार है बिना बेसन का बना हुआ बहुत बहुत स्पंजी ढोकला। देख के या खा के कोई यकीन नहीं कर पाएगा कि आपने इसे बिना बेसन के बनाया है। हेल्दी है, टेस्टी है, बनाने में बहुत ही आसान है। अब काट लेते हैं इसको। और मेरे काटने में देखिए आपको लग रहा है कितना स्पंजी बना हुआ है। बेसन का ढोकला क्या होता है, आपने सही से नहीं बनाया तो आपका ढोकला ख़राब हो जाएगा, लेकिन ये वाले ढोकले में ऐसा कुछ नहीं है। अगर आपने सारे स्टेप को अच्छे से फॉलो किया तो आपका ढोकला बिना किसी फेलियर के अच्छे से बनेगा, बिना बेसन, बिना सिट्रिक एसिड, बिना सोडे के आराम से बना लेंगे। तो ये देखिए मैंने यहाँ पे इसके बड़े बड़े पीसेस कट किए हैं, आप अपने मन चाहे पीसेस में काट लीजिएगा।
और काटने के बाद मैं आपको निकाल के दिखा रही हूँ कि शेप नहीं, स्पंज भी आया है। ये देखिए, साइज़ देखिए कितने बड़े बड़े हमारे ढोकले बन के तैयार हुए हैं। और ये देखिए, दबाया छोड़ा, दबाया छोड़ा, ना तो टूट रहा है ना तो बिखर रहा है। अच्छा ढोकला वही होता है कि जिसे आप कितना भी दबाइए वो अपना शेप ले ले। तो ये देखिए, एक बार भी टूटा नहीं है, इतना स्पंजी बना हुआ है, एकदम परफेक्ट। अभी बिना चाशनी का है, जब चाशनी डालेंगे हम जो हमने बनाई है तो और ज़्यादा स्पंजी और हल्का हो जाएगा ये। अब इसको हम डेकोरेट करेंगे। डेकोरेट करने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है बारीक कटा हुआ हरा धनिया, ताकि हमारा ढोकला बिल्कुल मार्केट जैसा लुक लगे इसका। अब डाल देंगे इसमें हम चाशनी। चाशनी अगर आपकी ठंडी हो गई तो इसको हल्का गर्म कर लीजिएगा, ठंडी चाशनी मत यूज़ करिएगा। ढोकला हल्का गर्म रहे, चाशनी हल्की गर्म रहे, तभी वो अच्छे से सोक कर लेगा। अगर आपने गरम गरम चाशनी डाल दी तो ढोकला ऊपर से गीला हो जाएगा, अंदर से ड्राई रह जाएगा। और ढोकले के ऊपर चाशनी डालते समय एक बात का ध्यान रखें कि धीमे धीमे चाशनी डालें, एक साथ पूरा मत डाल दीजिएगा। तो ये देखिए, मैंने हल्का हल्का करके सारी चाशनी को फैला दिया है। तो यहाँ पे चाशनी डालने के बाद में हम इसको 10 से 15 मिनट के लिए ऐसे छोड़ देंगे रेस्ट करने के लिए, ताकि जितनी एक्स्ट्रा चाशनी है ना वो अंदर तक सोक कर ले। और ये देखिए, 10 से 15 मिनट के बाद ढोकला बहुत ही लाइट, बहुत ही फ्लफ़ी हो गया है, बहुत ही हल्का हो गया है। अब मैं आपको निकाल के दिखाती हूँ। और यकीन मानिए, मेरे घर में ये ढोकला सब लोग को बहुत पसंद आता है, क्योंकि ये हल्का है, टेस्टी, बनाने में आसान है। सबसे बड़ी बात, डाइजेस्ट करने में बहुत ही आसान है। बेसन के कंपेयर में बहुत जल्दी हजम हो जाता है खाने में। देख के कोई नहीं कह सकता कि इसको हमने बिना बेसन के बनाया है, एकदम आसान तरीके से दाल चावल के साथ में। है ना कितनी आसान रेसिपी। तो बस इसको निकाल लीजिए, सर्व करिए, घर में सर्व करिए, मेहमानों को सर्व करिए, सब लोग आपकी बहुत तारीफ़ करेंगे। बहुत बहुत टेस्टी है, साथ में बनाने में आसान है। मस्ट ट्राई रेसिपी है, ज़रूर ट्राई करिएगा। मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको आज की वीडियो बहुत ही पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ में। अभी के लिए बाय बाय।
आप मुझे फेसबुक, इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं, तो प्लीज़ फॉलो करिएगा। अभी के लिए धन्यवाद। Thanks to watch Priyanka kitchen zone.